आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और उसमें दी गई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये एक जो वीडियो है, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट वीडियो है और ये जो वीडियो है इसका जो टाइटल है रुद्रदेव रहस्य भाग दो, रित कॉस्मिक लॉज, ग्यारह आठ Anant त्र्यंबक Agni Vanaspati रोगनाश। अब ये वाला जो वीडियो रुद्र देवता के ऊपर है, मेरा रुद्र देवता के ऊपर में एक वीडियो पहले एक वीडियो बना हुआ है 283 नंबर का, दो सौ तिरासी नंबर का, रुद्रदेव रहस्य भाग एक, दैवी विपत्ति नाश और ऋग्वेद संहिता। तो ये बड़ा इम्पोर्टेंट एक वीडियो है ये, जिसमें जो भविष्य में कोई विपत्ति आने वाली हो या कोई दैवी विपत्ति हो उसका नाश कैसे किया जाए उसके बारे में रुद्र देवता की जो स्तुतियाँ हैं वो ऋग्वेद संहिता से वो मैंने उसमें बताई। बड़ा इंपॉर्टेंट वीडियो है, उसको छोड़ना छोड़ना नहीं चाहिए। बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि जीवन में ऐसी परेशानियाँ होती हैं जिनके बारे में कुछ समझ में नहीं आता कि क्यों ऐसी आ रही हैं, और बहुत सारे लोग तरह तरीके के अपने जो भी उपाय सोचते होंगे वो करने का प्रयास करते हैं। छोटे छोटे जो भी उपाय समझ में आएंगे वो करेंगे, लेकिन आज का जो समय है विशेष उसमें जो है छोटी छोटी साधनाएं जो है का, काम नहीं करती हैं, छोटे छोटे उपाय काम नहीं करते। बिल्कुल एक शक्तिशाली जो है साधनाएं उनको करना आवश्यक है, और वो भी बिल्कुल प्रमाणिक साधनाएं हैं। और जो भी ऐसे जो हो अगर वेदों की संहिताओं से मंत्र मिले तो, तो सबसे ज़्यादा से जो है वो प्रभावशाली होते हैं, या तंत्र शास्त्र से मिले, लेकिन उसमें भी बहुत ही केयरफुल होकर मंत्रों का सिलेक्शन करना ज़रूरी है। तो वही सब बातें सोच के जो कि जो कि प्रमाणिक जानकारी वेदों की संहिताओं से मिले, शास्त्रों से मिले, या सच्चे योगियों की बातों से मिले। सच्चे योगियों की कौन होते हैं उसके बारे में आप प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा। सच्चे सच्चे योगी की जो प्लेलिस्ट है उसमें मैंने बातें बताई हुई हैं। तो इनकी जो इनमें से जो भी जानकारी हमको मिले वो इन वीडियोस के माध्यम से इस चैनल के में आपको देने का प्रयास है। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण अवसर है इन वीडियोस के माध्यम से कि Sadhana जगत की चीज़ें जो है पता भी चल रही हैं इस तरीके से, जो कि अदरवाइज़ जो है बहुत ही मुश्किल से मिलती हैं। और अगर इनको कोई वीडियोस को देखेगा तो उसका बहुत सारा समय जो है अपना भी बचेगा, धन भी बचेगा, श्रम भी बचेगा, ऊर्जा भी बचेगी। सबसे बड़ी बात है समय। दस बीस साल अगर किसी का इधर उधर की गलत साधनाओं में कोई फंस जाए जाके तो उसका दस बीस दस बीस साल अगर ख़राब हो जाए तो बचेगा भी जीवन में कितना समय उसके पास।
एक तो साधना अर्ली एज में करनी चाहिए, जितना जल्दी हो सके कर लो। और क्योंकि जितना अर्ली कर लोगे तो फिर गलती और सही साधना अगर मिल गई, प्रारंभ में मिल गई, अर्ली एज में मिल गई, तो समझ लीजिए कि दिशा भी सही हो जाएगी और निश्चित रूप से सफलता तो मिल ही जाती है आगे। लेकिन अगर लेटर एज में किया जाए, बहुत समय नष्ट हो गया जीवन का, उसके बाद जाके कोई ढूंढे कहीं से कहीं, तो वो वापस समय उसके पास नहीं आता है। <clears throat> ये सब बातें जो है मैंने कई वीडियोज़ जो बनाए हैं इनमें बताया कि आज के समय को विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए जहाँ पे भ्रामक चीज़ें ज़्यादा मिलेंगी, सही चीज़ मिलने की गुंजाइश बहुत बहुत कम है। अगर इस बात को प्रमाण के रूप में देखना है तो पहले तो आप वीडियोस देख लीजिएगा मेरे दो सौ दो सौ सत्ताईस नंबर का है कली बाधा और असुर और सुर प्लेलिस्ट में देखिएगा, और एक सौ पंचानवे नंबर का राक्षसों द्वारा भक्षण, पुण्य स्वभाव का भक्षण करते हैं राक्षस। और दो सौ सत्तावन नंबर देखिएगा, गलत मंत्र के खतरे क्या होते हैं, गलत मंत्र कर लिए जाए, कहीं से भी उठा लो, कहीं से भी सुन लो, कहीं से भी पढ़ लो, और बस करने लग जाओ कि किसी ने कह दिया कि इसको करने से जो है बहुत तुरंत लाभ होता है और इसको ये लाभ हो जाता है, वो लाभ हो जाता है। अगर ऐसा होता हो, इस प्रकार इस प्रकार से मंत्र बढ़ रहे हैं और सब लोग कोई करने का प्रयास करें तो फिर तो जीवन में परेशानी किसी को रहनी नहीं चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं होता है। वो जब आप देखेंगे वीडियो दो सौ सत्तावन नंबर का गलत मंत्र के खतरे, यानी कि ये एक कहना चाहिए कि हाईएस्ट डिग्री ऑफ अलर्टनेस चाहिए, यानी बिल्कुल आपको चौकन्ना रहना पड़ेगा और बहुत ज़्यादा फिल्टर आउट इन्फॉर्मेशन करनी पड़ेगी किसी मंत्र को सिलेक्ट करने से। किसी भी एक आदमी ने कह दिया कि चलते फिरते हुए, कूदते हुए, उछलते हुए, खाते हुए, पीते हुए ये मंत्र कर लो, एक ही मंत्र कर लो और कुछ नहीं करो, बस करते चले जाओ, करते चले जाओ, इस तरीके की बातें हों तो उनसे ज़रा दूर रहना चाहिए। ये सब बातें हम गलत मंत्र के खतरे आप देखें। और दूसरा वीडियो देखने का प्रयास करेंगे तीन सौ छः और तीन सौ आठ नंबर का अपूर्ण गुरु कौन होते हैं, जिन, जिन्होंने जिनको अभी कुछ समाधि मिली नहीं है लेकिन वो समाधि की बात कर रहे हैं, कुंडली जागरण हुआ नहीं है कि कुंडली जागरण की बात कर रहे हैं, तो वो सब बातें आपको अपूर्ण गुरु मिलेंगी। फिर इनसे अगर ज्ञान लिया जाए तो भटकने का खतरा और ज़्यादा हो जाता है। क्यों हो जाता है, ये सब बातें उसमें मिलेंगी और आसुरी शक्तियों से ग्रस्त होने का भी खतरा हो जाता है। ये सब बातें तीन सौ छः तीन सौ आठ नंबर वीडियो में मिलेंगी। इसके अलावा जो है सहसा विश्वास आज के समय में किसी बात पे नहीं करना चाहिए, किसी इन्फॉर्मेशन पे नहीं करना चाहिए, किसी व्यक्ति पे नहीं करना चाहिए, कुछ ना कुछ अपना वेरिफिकेशन जरूर करना चाहिए। ये आज के समय में विशेष रूप से कॉशन की बात बता रहा हूँ मैं, नहीं तो क्या होगा, सहसा विश्वास करने से अनिष्ट का प्रवेश होता है। ये वीडियो नंबर आपको दो सौ छत्तीस मिलेगा। और दो सौ तेईस नंबर के अनिष्ट और अशुभ का प्रवेश किन कारणों से जीवन में हो जाता है, ये मैंने बताई है, उसमें बहुत सारी बातें हैं। और ये सारे वीडियोस के साथ में प्लेलिस्ट में मैंने खतरे डेंजर्स ट्रैप्स में जो है ये बहुत सारे वीडियोस डाल दिए हैं, उनको आप देखें तो आपको लगेगा ये कितने सारे खतरे हैं। उनसे अगर हमको केवल जानकारी भी हो, कोई साधन ना भी कर रहे हो तो पता चल जाए तो वहाँ पे कम से कम एक अलर्टनेस रहेगी कि हाँ हमको यहाँ पे यहाँ पे नहीं जाना या हम इन इन जगहों को हमको अवॉइड कर लेना है, छोड़ देना है, यहाँ पे यहाँ पे जाने नहीं है, यहाँ ये काम करने नहीं है, तभी बच जाएंगे बहुत सारे खतरे से। लेकिन क्योंकि ये समय ऐसा है कि वो जितना दबाव होता है आसुरी शक्तियों का, दानवी शक्तियों का, कि वो जो है सही सोचने भी नहीं देती। सही जगह तो जाने के लिए तो मतलब पूरी कोशिश करती है कि सही जगह तक कोई जा ही ना पाए। और जगह जगह जहाँ भी गलत जगह हो, वहाँ पे उनको धकेल दिया जाए। इस तरीके से मानवता की जो है, मानवता को नष्ट किया जाए और मनुष्यों के जीवन को नष्ट कर दिया जाए। ये सब दानवी शक्तियों के कार्य होते हैं। अगर और डिटेल में जानना है तो दो सौ पंचानवे नंबर का मानव से दानव, विकास में बाधक दानवी शक्तियाँ। ये वीडियो देखिएगा। तीन सौ नंबर दानव बराबर अशुभ कर्म, दानव बराबर मूर्ख बुद्धि। मूर्ख बुद्धि होते हैं तभी उनको समझ में नहीं आता, गलत काम ही करते रहते हैं, अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारते रहते हैं, ऐसे काम करते हैं, सोचते हैं कि बहुत बड़े वो बहुत मतलब चालाक लोग हैं। हालांकि इसके लिए मेरा वीडियो बना हुआ है, चालाकी बराबर मूर्खता, दो सौ सत्तानवे, टू नाइन्टी सेवन नंबर का देखिएगा। तीन, तीन दूसरी होती है उनकी आदत होती है तीन सौ चालीस नंबर वीडियो देखिएगा, आदतन झूठ बोलते हैं, इस आदतन झूठ बोलना दानवी शक्ति है तीन सौ चालीस नंबर का। तो इस तरीके से जब काम करते रहेंगे तो वो सोचते हैं कि वो जो कुछ है कि इस चालाकी से, ट्रिक्स से अपने काम बना लेंगे और बस इसके बिना तो जीवन में चल नहीं सकते कुछ, इसलिए करते रहो। तो ये सब बातें जब होती हैं, ये मूर्ख बुद्धि तो लोग करेंगे क्योंकि उनको समझ में आती नहीं ये बातें। उसमें होता क्या है कि वो अपना भी नुकसान करते हैं, अपने परिवार का भी करते हैं और अपनी वंशजों का भी नुकसान करते हैं। ये जब आप वीडियो मैंने आपको बताया आप दो सौ पंचानवे नंबर का आप देखिएगा, समझ में बात आ जाएगी कि किस तरीके से वो अपना ये जीवन भी नष्ट करते हैं और आगे उसके बाद मृत्यु के बाद तो उनको नरक की यात्रा करनी ही पड़ती है। ये बात और डिटेल में जाननी है तो प्लेलिस्ट देखिएगा, मृत्यु नरक श्राद्ध पितृदोष। तो ये सब बातें जब हो रही हैं तो हमको साधनाएं करनी जरूरी है। साधनाएं किन की करो, इसके बारे में मेरे वीडियो में नहीं है, आप देखिएगा उपनिषद और अथर्वशीर्ष वाले वीडियोस में आप समझ में आए, समझ में आएंगे कि मैंने जो पंच अथर्वशीर्ष के ऊपर में जो वीडियोस बनाए हुए हैं, पांच देवता जो हैं, गणपति, नारायण, देवी, सूर्य, शिव, इनकी साधना इत्यादि करनी चाहिए। ये जो बड़े देवता हैं, बड़े देवताओं के बारे में और डिटेल में जानना चाहेंगे तो आप नमुंडी आसन वाले रहस्य वाले वीडियो देखिएगा एक सौ तिरासी, एक सौ चौरासी नंबर के, उसमें मैंने बताया ये सब देवी देवता, ये जो पूरी सृष्टि है जो कि दिव्य माँ ने बनाई है, उसके ये कारण रूप है। कहीं ना कहीं उनको कोई रोल दिया गया कि ये ये काम तुमको करना है, उस कारण को करते रहते हैं और उस कारण को एक जो नियम बनाए गए हैं, ये इन ये नियम के अंतर्गत आपको कार्य करना है इन देवी देवताओं को। वो जो कॉस्मिक लॉज होते हैं उसको रित कहते हैं, आर आई टी समझ लीजिए, रित, ये कॉस्मिक लॉज होते हैं। तभी तो सारी सब चीज़ें एक सुचारू रूप से चल रही होती है कि, कि सूर्य के चारों सारे जो है ग्रह जो है चक्कर लगा रहे हैं, पृथ्वी चक्कर लगा रही है, पृथ्वी के चारों जो है चंद्रमा चक्कर लगा रहा है, इस तरीके से जो ग्रह हैं उनके उपग्रह जो है उनके चारों चक्कर लगा रहे हैं पूरे, इस तरीके से सारे पूरी सृष्टि में जो चीज़ें बिल्कुल बिल्कुल करना चाहिए नियत समय पर हो रही है या उसमें कुछ, उसमें कोई त्रुटि नहीं है, वो कॉस्मिक लॉज है, यानी उसको रित कहते हैं। अब ये रित जो होते हैं, ये जो होते हैं सृष्टि में, जैसे पूरे ब्रह्मांड में हो रहे होंगे। पहले तो मैं बता दूं कि मैंने जो, जो तीन सौ आप देखिएगा, ये वीडियो नंबर है संसार की रचना भाग चार, इसमें मैंने बताया हुआ है कि मान देव माँ ने जब सृष्टि की रचना करी तो उन्होंने एक शुद्ध सृष्टि की रचना करी, एक अशुद्ध सृष्टि की रचना कर दी। अब अशुद्ध सृष्टि में जो है, जो हम लोग रह रहे हैं, और उसमें भी अनंत ब्रह्मांड है। उस ब्रह्मांड में एक हमारा पृथ्वी लोक है, उसमें हम रह रहे हैं। तो हर ब्रह्मांड में पता नहीं कितने कितने लोग होंगे क्या क्या होंगे, अनंत चीज़ें होंगी। तो लेकिन अब समझने के लिए हम मान लें अपने पृथ्वी लोक को मान लें, और उसमें जिस जो जिस, जिस हमारे जिस जो हमारा पृथ्वी लोक है, जिस ब्रह्मांड में, उसकी बात ही अगर हम कर लें तो वो सारी उसमें जितनी भी जितनी भी क्रियाकलाप हो रहे होंगे, वो किसी न किसी कॉस्मिक लॉस के द्वारा हो रहे हैं। उसको रित कहते हैं। वो रित के जो होता है, ये जो विश्व जिसको कहते हैं, जितने भी नियम हो रहे हैं, जितने भी विश्व में नियम चल रहे हैं, जिनके द्वारा प्रकृति अपना काम करती है, उनको रित कहते हैं। और इसी के द्वारा जो है देव माँ जो है, उन्होंने ऐसा नियम बना दिया कि जी ये सब नियम पे जो सा, सारी चीज़ें चल रही हैं, इसी के द्वारा पूरी सृष्टि का नियंत्रण हो रहा है और संचालन हो रहा है। अब इसमें भी दो तरीके की धाराएं हो गई। एक हो गया कि जिसमें कि आपको कहते हैं कि पुष्टिकारक हो गई, एक संहारक हो गई, यानी कि एक पालन करने वाली हो गई, एक संहारक धारा हो गई। तो जो उसमें जो जो ऐसे नियम जिन पे जिन पे चला जाए यदि, वो पुष्टिकारक होते हैं, यानी कि वो प्राणियों का पोषण करते हैं, रक्षा करते हैं। एक वो वो, वो उस प्रकार के नियम हो गए। और उसके अगर अगर वो नियमों के विपरीत कोई चीज़ चलने का प्रयास करेगी तो उसका विनाश कर दिया जाएगा। ये जो होता है वो संहारक और नाशक जो शक्तियाँ होती हैं वो होती हैं। तो इसलिए जो जना कहना चाहिए जो पालन करने वाले जो भी होते हैं उनके भी देवता बनाए गए, उसी तरह के संहारक देवता भी बनाए गए। तो संहारक तत्व जो है उनको रुद्र कहते हैं, ये समझ लीजिए। और जो पालन यानी पालन पोषण करने वाले तत्व हैं उनको क्या कहेंगे? उसी में जो ब्रह्मा विष्णु महेश आ जाते हैं। ये जो है पूरा सृष्टि का निर्माण करेंगे, पालन करेंगे, ये करेंगे। ब्रह्मा विष्णु महेश यानी शंकर, जो कि जो जो कि पालन करने वाला है, यानी जो करुणाशील है वो वाला है। लेकिन जो उन्हीं का जो दूसरा रूप है जो कि संहारक है, वो होते हैं रुद्र, जो कि अगर कोई प्रकृति के नियम के विपरीत चलेगा उसका वो संहार कर देंगे। ये तो अब इसमें जैसे कि वेद हैं, इनके वेदों की मैं बात कर रहा हूँ, वेदों से बातें आपको बता रहा हूँ यहाँ पे। इसमें अनेक शब्द जो हैं रुद्र देवता के लिए उनको बारे में बताए गए हैं। जैसे रुद्र है, शिव है, और शर्व है, भव है, शंकर है, पशुपति है, या प्रथम भिषक के नाम से बताए गए हैं। अब इसमें रुद्र का क्यों बताया गया नाम, इनका रुद्र का मतलब क्या है इसका? मैंने अभी आपको बताया कि रुद्र जो देवता है ये संहार कर देते हैं, इसलिए संहार करने करते हैं, यानी कि रुद्र रुद्र का मतलब जिनसे जो कि आंसू निकाल दें, बिल्कुल रुला दें किसी को, इसलिए इनका नाम जो है संहार करते हैं, तो इसलिए इनका नाम इनका रुद्र बताया गया है।
और उसी तरीके से जो जो दंड देते हैं, दुख देते हैं, संहार करते हैं, इन अर्थों, इन अर्थ के जो है कारण जो है इनका एक नाम शर्व भी है। और इसी तरीके से जो है संसार का पालन करने, करता होने के कारण, संसार को चलाने के कारण में इसलिए इनका नाम भव है। ये और जो जो पशु जगत होता है, जीव जगत होता है, उसको पालन करने के लिए करते हैं चूँकि ये, इसलिए इनका नाम पशुपति है। और चूँकि ये सृष्टि के पहले वैद्य यानी पहले डॉक्टर कहे जाते हैं, चिकित्सक कहे जाते हैं, इसलिए इनका नाम प्रथम भिषक भी है। ये नाम आपको वेदों में मिलेंगे आपको। अब जो होता है इसमें समझने की बात है कि इसमें जो रुद्र जो है, इसमें जब इनको कहा जाता है कि जो शरीर में शरीर में जो दस इंद्रियां हैं, यानी पांच ज्ञानेंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियां हैं और एक प्लस मन, यानी कि दस इंद्रियों में मतलब वो पांच ज्ञानेंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियां, यानी दस हो गई, दस इंद्रियां प्लस एक मन कर दीजिए तो ग्यारह हो गए। इनको ग्यारह रुद्र कहते हैं। और क्या होता है कि जब कोई मृत्यु होती है किसी भी व्यक्ति की, तो जब उसके शरीर से ये ग्यारह रुद्र बाहर निकलते हैं, तो क्या होगा कि जब बाहर निकलेंगे यानी उसकी जब मृत्यु होगी जिस व्यक्ति की, तो उसके जो भी उसके सगे संबंधी हैं वो वो रोने लगेंगे, उनके आंसू निकलेंगे। इसलिए इनको कहा जाता है कि ये सबको रुला देते हैं, इनको रुद्र कहा जाता है ये। और जो इसमें जो है रुद्र को इसलिए इनको संख्या ग्यारह कही जाती है, लेकिन कहीं कहीं जो जो इनकी संख्या आठ भी कही जाती है। ये वेदों में कहीं पे इनकी संख्या जो है आठ भी कही जाती है। और ये उनमें से जो आठ जो उनके नाम है, रुद्र है, शर्व है, पशुपति है, अशनि है, उग्र है, भव है और महादेव है और ईशान है। और साथ में जो है रुद्र को अग्नि भी कहा जाता है। अग्नि के भी आठ रूप होते हैं। एक, एक इम्पोर्टेंट जानकारी आपको यहाँ बता रहा हूँ। इसके अलावा अगर ग्यारह रुद्रों के नाम मैंने आपको, ग्यारह रुद्र कौन है आपको बता दिए, दस इंद्रियां और एक मन, ये हो गया, यानी कि दस। और दूसरा दूसरा इनमें ग्यारह इस, इस तरीके से भी इनको माना जाता है कि दस प्राण और और आत्मा, इनको मिला के ग्यारह, ये ये भी रुद्र माने जाते हैं। और जो इनके ग्यारह रुद्रों के जो नाम है, ये महा जो महाभारत है इसके आदि पर्व में ग्यारह रुद्रों के नाम दिए गए हैं। ये एक आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। लेकिन इसके अलावा ये भी मैंने आपको बताया कि रुद्रों को ग्यारह की संख्या माना जाता है, कहीं वे जो है इनको वेदों में आठ की संख्या माना गया है, और किसी स्थान में जैसे यजुर्वेद है, इसमें जो है रुद्रों के जो है रुद्र के जो है उनके बहुत सारे नाम दिए गए, यानी शत नाम से, से भी अधिक नाम दिए गए हुए हैं। लेकिन कई स्थानों में जो है इनको ये ये बताया गया ये रुद्र जो होते हैं ये अनंत हैं। अनंत इसलिए है कि इनके जो कार्य हैं ये अनंत प्रकार के हैं, क्योंकि ये कॉस्मिक लॉज का को डिनोट करते हैं, उसको चलाते चलाने चलाने वाले हैं, यानी रित जो तत्व हैं वो माने जाते हैं ये, और ये अनंत प्रकार के कार्य करते हैं, इसलिए जो है इनको अनंत, इनकी संख्या संख्या भी मानी जाती है कि ये जो है पूरे विश्व में व्याप्त हैं और रुद्र जो है ये अनंत की संख्या में भी हैं। बाकी मैंने बताया कि ये जो इनको जो है वेदों में जो रुद्र हैं, इनको पहला इनको जो है दिव्य वैद्य कहा गया है। और ये क्या है कि ये सारे इस तरीके से, इस तरीके से चूँकि वैद्य इसलिए कहा गया कि अगर ये संसार को कहते हैं नियामक होते हैं और इनके अनुसार जो व्यक्ति चल रहा होगा या जो भी चीज़ चल रही होगी तो वहाँ पे बीमारी नहीं आएगी। तो वो इसीलिए वो सारे संसार की चिकित्सा कर देते हैं। अगर वो वो अपने जैसे कहना चाहिए वो अपने जो नियम को पालन कठोरता से करा दें तो सारे संसार की चिकित्सा भी कर सकते हैं। यानी कि उसका उल्टा समझना चाहिए कि यदि कहीं कोई बीमारी इत्यादि आ रही है, यानी रुद्र तत्व जो है, रुद्र देवता, उनकी उपासना इत्यादि करी जाए तो सफलता मिल सकती है और जो है बीमारी इत्यादि में भी सफलता मिल सकती है कि जब बीमारी ठीक हो जाए। लेकिन इसको दूसरे दूसरे पक्ष से देखें, दूसरे साइड से देखें तो इनकी केवल साधना करने से केवल हो जाएगा क्या? बीमारी ठीक हो जाएगी? क्योंकि ये कॉस्मिक लॉस को बताने वाले हैं, इसका मतलब जो आदमी बीमार है उसने कहीं ना कहीं कॉस्मिक लॉस जो होंगे उनको जो है वायलेट किया होगा, उनको तोड़ा होगा, तभी वो उसके पास भी बीमारी इत्यादि या जो भी दैवी विपदा इत्यादि आ रही है जीवन में वो आती है। तो जो कि मैंने बताया संहारक देवता है, बहुत क्रोधी देवता हैं, और अगर ये इनके नियमों को तोड़ा जाएगा तो दंड दे देते हैं। ये बात तो मैंने आपको बता दी अभी, जो भी विवेचना भी करी। तो इसलिए अगर इनकी साधना करनी है तो विशेष रूप से ध्यान रखना है कि किसी भी रूप में जब भी इनकी साधना करो तो ये सोच लो कि अब आगे से कोई गलत काम नहीं करूँगा। और नहीं तो अगर ये हुआ कि इनकी साधना भी हुई और साथ साथ जो है गलत काम भी हुआ, तो फिर जो दंड ये इन्होंने अगर दंड देना शुरू किया तो कोई बचाएगा कौन? यानी कि आप सोचिए जो कॉस्मिक लॉज चलाने वाले हैं, आप उन्हीं को नाराज़ कर दें, उन्हीं के नियम को भंग कर दें, और फिर उन्हीं से कहें कि तुम मुझे बचाओ, वो क्यों बचाएंगे? संहारक देवता है तो वो उनका संहार करने में तो एक्सपर्ट हैं, तो संहार कर देंगे वो। ये पॉइंट मैं इसलिए बता रहा हूँ कि लोग जो है बहुत साधक लोग ऐसे भी होते हैं जो कि सोचते हैं कि चलो हम रुद्र देवता की साधना कर लें। साधना करना अच्छी बात है, बहुत अच्छी मनस्थिति है, मन में आ रहा है तो बड़ी अच्छी बात है, लेकिन यही क्वेश्चन ये भी ज़रूरी है। इसलिए मैंने ये वीडियो बनाने का निश्चय भी किया कि चलो रुद्र देवता के बारे में कुछ और जानकारियाँ जो कि मैं आपको वेदों से डायरेक्टली बताऊँ, वो आपको बताने का मेरा यहाँ पे प्रयास है। तो ये वनस्पतियों के देवता भी हैं। इनको जो है जो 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 फॉरेस्ट होते हैं यानी जंगल होते हैं, इनको इनका भी पति कहा जाता है। सारे जितने वन हैं, जीव जंतु हैं, उन सबों के देवता हैं ये। और इनकी जब साधना होती है तो पाप भावना को नष्ट कर देते हैं और चित्त को एकदम शांत और प्रसन्न कर देते हैं। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। और और भी विशेष बात यह है कि ये जो है ये ज्ञान देने वाले हैं, ज्ञान के स्वामी हैं।
ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। ये बहुत कम लोग इस बात को समझते होंगे कि ये जो है या जानते होंगे कि रुद्र देवता जो है वो ज्ञान देने वाले हैं। ज्ञान क्या देंगे बताइए आप। सोचने की बात है कि अगर कोई रित तत्व की Sadhana कर रहा है, यानी इनकी Sadhana कर रहा है, यानी कॉस्मिक लॉस को जानने लग जाएगा वो। कॉस्मिक लॉस को जानने लगेगा कि कितनी सूक्ष्म सूक्ष्म बारीकी से बारीक जानकारी उसको समझ में आने लग जाएगी। पढ़ना लिखना सुनना एक अलग बात है, लेकिन उसको जब समझ में नहीं आएगा तो बात फ़ायदा क्या उस चीज़ का। तो वो सूक्ष्म बात समझ में आएगी। जैसे एक छोटा सा एग्जाम्पल यह है कि कोई कहे कि सत्य बोलो, सत्य बोलो, तो कितनी जगह में लोग बोलते रहते हैं कि सत्य बोलो, कितने लोग बता के चले गए कि सत्य बोलो। शायद ही कोई ऐसा महापुरुष होगा, ऐसा संत होगा जिसने नाम बोला हो, तो कितने लोग सत्य बोलने लग गए। लेकिन मान लीजिए कोई बोलने भी लग गया, लेकिन वो किसका मतलब समझता है कि सत्य बोलने का असली अर्थ क्या है, उसका कनेक्शन हमारे कॉस्मिक लॉस यानी रित से क्या है, वो ज्ञान जो होगा रुद्र देवता की Sadhana से आएगा। ये मैं बताना चाह रहा हूँ बस। यानी जो जो ज्ञान की गहराई होगी वो गहराई रुद्र देवता की Sadhana से आएगी। ये Sadhana इसलिए इम्पोर्टेंट मैंने मैं जो बता रहा हूँ, ये इसलिए इसको विशेष रूप से करना चाहिए। और रही बात यह कि इनकी Sadhana कौन सी करनी चाहिए, क्योंकि मैंने बताया इनकी Sadhana से रोग भी नष्ट होते हैं और शक्ति भी मिलती है, और इसीलिए इनका Sadhana बहुत ही कल्याणकारी Sadhana मानी भी गई है। तो मैंने वीडियो नंबर दो सौ तिरासी में जो Sadhana बताई है उसको आप देख लीजिएगा, वो एक बड़ी इंपॉर्टेंट Sadhana है। और इसके अलावा 307 नंबर का शिव शक्ति रहस्य दुर्लभ Sadhana अवरोधों को हटाना, ये वीडियो भी जरूर देखिएगा। ये बातें आप लोगों को समझ में उसमें से आ जाएंगी कि कौन कौन सी Sadhana है, कि बहुत ही इंपॉर्टेंट Sadhana है जो कि रुद्र देवता की है। बाकी अगर कोई शिव शिवलिंग रहस्य को जानना चाहे तो शिवलिंग रहस्य के बारे में वीडियो मेरा दो सौ सत्तर नंबर दो सौ सत्रह टू वन सेवन ये वीडियो बना हुआ है शिवलिंग रहस्य भाग एक। तो ये एक इम्पोर्टेंट वीडियो है, इसको देखने का प्रयास करें। देवी देवताओं के बारे में ज़रूर जानना चाहिए। देवी देवता बहुत ही रियल होते हैं और जो जो उच्च कोटि के देवता विशेष रूप से अगर उनकी Sadhana करी जाए तो वो उच्च कोटि के आयाम इस जीवन में हमको लाते हैं। भौतिक इच्छाएं और भौतिक जो भी हमारे परेशानियां जीवन में होती हैं उनको तो समाधान होते ही होता है, उसके साथ में आध्यात्मिक रूप से ऊंचाइयाँ भी बहुत आसानी से कोई पहुँच पहुँच सकता है। यानी कि मनुष्य को जो है, जो भी मानुष मानव जीवन है उसको अपने जीवन अपने जीवन में उच्च कोटि के देवी देवताओं की Sadhana को जरूर स्थान देना चाहिए। ये बात आप जब मेरे उपनिषद और जो अथर्वशीर्ष वाली जो प्लेलिस्ट है उसको आप देखेंगे, समझ में बात आ जाएगी आपको। तो ये साधनाओं को कभी करा जाए, और विशेष रूप से जो मैंने रुद्र देवता की Sadhana आपको बताई, इनके जो रहस्य बताए, इनको समझ समझते हुए ज़रूर रुद्र देवता की Sadhana करनी चाहिए। इनसे हम बहुत ही अपने जीवन की परेशानियों को सॉल्व करते हुए आगे हम बढ़ सकते हैं। ये एक विशेष बात है। और इसमें अच्छी बात यह है कि इसमें जो भी मन में, जो भी हमारे शरीर में, मन में क्रियाएं हो रही होंगी, योग की क्रियाएं हो रही होंगी, प्राण की क्रियाएं हो रही होंगी, वो सब अपने आप होने लग जाती है। क्योंकि अभी मैंने आपको बता दिया कि ये जो जो रुद्र देवता ग्यारह की संख्या का क्या मतलब है, दस प्राण प्लस एक आत्मा।
यानी दस प्राण जो है हुए, दस प्रकार के जो प्राण हुए और एक आत्मा, ये जब उनकी भी साधना होगी तो ये भी अपने आप में एक्टिवेशन शुरू हो जाएंगे इनमें। दूसरा दस इंद्रियां और एक मन, तो अब दस इंद्रियों का भी जो भी उसमें जो भी कार्यकलाप होने होंगे साधनात्मक रूप से, उनके अंदर में चेतना का विकास होना होगा वो भी हो जाएगा, और प्लस एक मन जो है वो भी शुद्ध होने लग जाएगा। इस तरीके से मतलब यह है कि देवी देवता का मतलब है इनकी साधना बस जो करनी है, साधना करना, ये अपने आप स्वयं में काम कर देते हैं। सब काम अपने आप ही नहीं करते रहना चाहिए कि आंख बंद कर रही है सब काम अपने आप में ही चल रहा है। ऐसा होता तो फिर तो दुनिया भी बदल ही गई होती। इतना आसान भी नहीं होता। ओवर सिंप्लीफिकेशन विशेष रूप से आज के समय में तो नहीं है। देवी देवताओं को साथ लेना ही पड़ेगा। अगर देवी देवताओं को साथ नहीं लिया जाएगा तो विशेष रूप से आज के समय में साधनाओं में आगे एक गति होना बहुत ही मुश्किल है। यानी करीब करीब समझ लीजिए कि इतनी बाधाएं उसके अंदर आएंगी जिसको कि स्वयं में ही संभालना पड़ेगा अपने आप को। लेकिन जब हम देवी देवताओं की साधना कर रहे हैं तो वो खुद ही संभाल लेंगे उस बात को। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।